एक इंग्लिश क्लब है जो थोड़ा सा अंडर the radar रहा है, अगर हम टैलेंट्स प्रोड्यूस करने की बात करें तो वो है साउथहैम्पटन। साउथहैम्पटन ने सालों साल बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स जो हैं वो अपनी अकेडमी से निकाल के दिए हैं। और 2007 की बात है, यहाँ पर टॉटनम हॉटस्पर एक बहुत ही यंग और अपकमिंग टैलेंट को, एक लेफ्ट बैक को साइन करती है साउथहैम्पटन से, जिसका नाम है gareth bale. अब gareth bale का यहाँ पर नाम बहुत सुना है, पेसी हैं, फ्री किक स्पेशलिस्ट हैं, लेफ्ट बैक है। अच्छा उनका प्रोग्रेशन रहा है यूथ करियर में साउथहैम्पटन के लिए, और टॉटनम ने वही सब देख के उनको साइन किया है 2007 में। उनके करियर की शुरुआत बहुत स्टॉप स्टार्ट रहती है, उनको कुछ गेम्स के लिए टाइम दिया जाता है, लेकिन फिर वो इंजर्ड हो जाते हैं। इंजरीज के कारण उनको बहुत सारे गेम्स मिस करने पड़ते हैं। शुरू में फ्लैशेस दिखते हैं ब्रिलियंस के, वो एक लेफ्ट बैक है, वहाँ से उनकी पेस दिखती है, उनकी अवेयरनेस दिखती है गेम के प्रति, और बॉल पे जो उनकी टेक्निकल एबिलिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है। लेकिन वो कंसिस्टेंट रन ऑफ गेम्स नहीं मिल पा रहा है उनको, because senior players भी हैं अभी टीम में, और उसके बाद वो अभी क्योंकि टीम में आए हैं नए नए, तो अपनी जगह बनाने के लिए थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं, फिर उसके ऊपर से इंजरीज हो जाती हैं। अब 2008 में हैरी रेडनैप मैनेजर बनते हैं टॉटनम हॉटस्पर के, और हैरी रेडनैप का हमको पता है कि बहुत ही एक रिस्पेक्टेड मैनेजर है। अगर हम इंग्लिश फुटबॉल की बात करें, उनकी जो आय है प्लेयर्स को स्काउट करने की और प्लेयर से बेस्ट निकलवाने की, वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है, काबिल तारीफ काम किया है उन्होंने। और मेरी पर्सनली अगर मैं बात करूँ राइवल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो टॉटनम हॉटस्पर जो मुझे बेस्ट टीम लगती थी वो हैरी रेडनैप की थी। बहुत ही एक्साइटिंग टीम थी जो 2008 से 2012 की टीम थी। तो अगेन जब हैरी रेडनैप मैनेजर बनते हैं तो कुछ एक अरसा gareth bale फिर से लेफ्ट बैक खेलते हैं, लेकिन फिर उसके बाद 2009 में उनका फिर से एक इंजरी हो जाती है और उनका नी का ऑपरेशन होता है, और फिर वो वापस आते हैं टीम में। लेकिन हैरी रेडनैप को पता है कि ऑफेंसिव एबिलिटीज़ क्या है gareth bale की, और फिर वो उनको वाइड लेफ्ट मिडफील्डर खिलाना स्टार्ट करते हैं अपने स्पर्स के सेटअप में, और बेनवा एसू अकोटो उनके फर्स्ट चॉइस लेफ्ट बैक बन गए थे, तो gareth bale जो है अब उनके लेफ्ट मिडफील्डर बन गए थे। तो अगेन जैसा मैंने कहा, फ्लैशेस ऑफ ब्रिलियंस दिखते थे। टर्निंग पॉइंट आता है 20 अक्टूबर 2010 को, जब चैंपियंस लीग का मैच खेला जा रहा है इंटर मिलान और टॉटनम हॉटस्पर के बीच में। अब यहाँ पर शुरू के फर्स्ट हाफ के कुछ ही मिनटों में ओरेलियो गोम्स, जो कि टॉटनम हॉटस्पर के गोलकीपर थे, उनको मिल जाता है रेड कार्ड। तो हैरी रेडनैप के पास अब कोई ऑप्शन नहीं है, उनको एक प्लेयर हटा के गोलकीपर लाना है, <laughs> और वो जिस प्लेयर को सब्सटीट्यूट करते हैं वो लूका मॉड्रिच, अपने आप में एक मिसाल है आज की तारीख में मॉडर्न फुटबॉल के, बिल्कुल बेहतरीन एक लेजेंड है। <laughs> उनकी भी हम बात करेंगे डेफिनेटली एक दूसरे वीडियो में। तो लूका मॉड्रिच को हटा के कार्लो कुडिचीनी को लाया जाता है, जो उनके बैकअप गोलकीपर हैं, और उसके बाद फोर नील हो जाता है स्कोर सैंतीस मिनट तक। इंटर मिलान चार गोल स्कोर कर देती है, हाफ टाइम पे स्कोर है फोर नील। अब सेकंड हाफ में हैरी रेडनैप पूरी आज़ादी देते हैं gareth bale को लेफ्ट हैंड साइड पे कि आपको जो करना है आप कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी हम हार चुके हैं, तो डिफेंसिवली आप ज़्यादा परेशान मत होइए, आप अपना गेम खेलिए। किल और गेट किल्ड वाली अप्रोच के साथ हमको सेकंड हाफ में उतरना है। और राइट हैंड साइड डिफेंस में खेल रहे हैं इंटर मिलान के हावियर जेनेटी और माइकॉन। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि माइकॉन उस समय अगर बेस्ट नहीं तो one of the top right backs में गिने जाते थे। जोजे मरीनियो की जो इंटर मिलान थी, जो एक सीजन पहले ट्रेबल जीती थी, उसका बहुत ही एक अहम हिस्सा थे वो। खत्म कर दिया gareth bale ने, उस परफॉर्मेंस में बिल्कुल उड़ा दिया और डिफेंस को चीरते हुए उन्होंने तीन गोल मारे, हैट्रिक स्कोर करी उन्होंने और बहुत ही एंड टू एंड एक सेकंड हाफ हमको देखने को मिलता है। अच्छे अच्छे चांसेस मिलते हैं दोनों ही टीम्स को, लेकिन स्पर्स जो एक शर्मनाक हार हो सकती थी फोर नील से, उसको बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन तरीके से कमबैक करने की कोशिश करती है। और मेरे हिसाब से हमको उस रात देखने को मिला था चैंपियंस लीग ग्रुप स्टेजेस में one of the best individual performance by any player. तो gareth bale ने अपना इंट्रोडक्शन दिया बहुत ही शानदार तरीके से और फिर हमको देखा कि एक जैसे हम कहते हैं ना वाटरशेड मोमेंट होता है किसी भी प्लेयर के करियर में, वो एक गेम, वो एक मोमेंट होता है जहां वो कुछ चीज़ें क्लिक करने लग जाती हैं और उसके बाद आप मान लीजिए कि gareth bale का करियर जैसे एकदम रॉकेट की स्पीड से फिर आगे बढ़ने लगा। और जैसे जैसे गेम्स आगे बढ़ते रहे, जैसे जैसे सीजन प्रोग्रेस होता रहा, gareth bale का गेम भी बहुत ज़्यादा इवॉल्व होता रहा और वो प्रॉपर एक विंगर बन चुके थे। लेफ्ट हैंड साइड में आप उनको खिला लीजिए, उनको आप राइट हैंड साइड में खिला लीजिए, सेंट्रल आप उनको खिला लीजिए, एक पोटेंट गोल थ्रेट वो बन चुके थे। फिर उसके बाद 2011-12 सीजन में जब टॉटनहम हॉटस्पर ने फोर्थ फिनिश किया लीग में, उसमें भी उनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था। उसके बाद मैनेजरियल चेंज होता है, हैरी रेडनैप चले जाते हैं, आंद्रे वियास बोआस बन जाते हैं टॉटनहम हॉटस्पर के मैनेजर। और 12-13 सीजन जो लास्ट सीजन था gareth bale का टॉटनहम हॉटस्पर के लिए, वो I think उनके करियर का बेस्ट सीजन था इंग्लिश फुटबॉल में और वही सीजन था जिसकी वजह से रियल मैड्रिड टेम्प्ट हुई उनको साइन करने के लिए। उस सीजन की स्टार्टिंग में सबसे पहला काम जो किया gareth bale ने, वो अपना जर्सी नंबर थ्री से इलेवन शिफ्ट कर लिया और 26 गोल स्कोर किए उन्होंने ऑल कॉम्पिटिशन्स में और कैरी किया अकेले उन्होंने टॉटनहम हॉटस्पर को। फिफ्थ फिनिश किया स्पर्स ने ट्वेल्व थर्टीन सीजन के एंड में, एक पॉइंट दूर रह गए बस वो टॉप फोर फिनिश से और बहुत ही शानदार उनका वो कैंपेन रहा। अनबिलीवेबल गोल स्कोर किए थे gareth bale ने उस सीजन में और लास्ट मिनट में बहुत सारे विनर स्कोर किए थे और सिंगल हैंडेडली उन्होंने कई मैचेस निकाल के दिए थे स्पर्स को, जो कि बहुत ही इंपॉसिबल सिचुएशंस में जब टीम उनकी फंसी होती थी और जिसके कारण रियल मैड्रिड का उनको ट्रांसफर मिलता है उसी समर में 2013 की समर ट्रांसफर विंडो में उनको रियल मैड्रिड से बुलावा आता है और 100 मिलियन यूरोस के आसपास खर्च किया जाता है gareth bale को लाने के लिए स्पर्स से रियल मैड्रिड और उस टाइम के वो सबसे एक्सपेंसिव ट्रांसफर साइनिंग बन जाते हैं वर्ल्ड फुटबॉल के। मोस्ट एक्सपेंसिव ट्रांसफर साइनिंग आप कर रहे हैं तो इससे पता चलता है कि किस तरीके का प्लेयर जो है आप अटेम्प्ट कर रहे हैं साइन करने के लिए। और जैसा मैंने कहा खौफ था gareth bale का, और जैसे हम बात करें उस टाइम पे तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो अपनी प्राइम में थे, उसके बाद हम बात करें तो करीम बेंजेमा, आनहेल डी मरिया और फिर उस सेटअप में आप gareth bale को भी डाल देते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव फ्रंट लाइन हो गई थी। लेकिन उसके बाद जैसा हमने पहले भी देखा था bale के करियर में इंजरीज से काफ़ी वो परेशान रहे थे, तो शुरुआत में उनको काफ़ी इंजरीज का सामना करना पड़ा। लेकिन उस सीजन भी हमने देखा रियल मैड्रिड डबल कर देती है उस सीजन कोपा डेल रे और चैंपियंस लीग का ला डेसिमा भी जीत जाते हैं। कार्लो एंचेलोटी की रियल मैड्रिड होती है, उस समय भी कार्लो एंचेलोटी रियल मैड्रिड के मैनेजर थे और कोपा डेल रे के फाइनल में हमको बार्सिलोना के अगेंस्ट बेहतरीन बेहतरीन गोल देखने को मिलता है gareth bale के द्वारा, जो मार्क बात्रा को वो बीट करते हैं रॉ पेस के साथ, रॉ पावर के साथ आगे बढ़ते हैं, साइड लाइन के बाहर से अंदर भागते हुए फिर फील्ड में बॉल को कंट्रोल करते हुए शानदार तरीके से फिनिश करते हैं। और उसके बाद और भी बहुत बड़े बड़े गोल स्कोर करते हैं gareth Bale थ्रू आउट अपने करियर में, चाहे वो 2014 के चैंपियंस लीग फाइनल में गोल हो, चाहे वो 2018 के चैंपियंस लीग फाइनल में वो अनबिलीवेबल बाइसाइकिल किक हो। और इसी तरीके से जो है उनके मोमेंट्स रहते हैं, लेकिन अगेन टैक्टिकल सिस्टम्स के चलते हुए, मैनेजरियल चेंजेस के चलते हुए अंदर बाहर होते रहते हैं वो टीम से। कोई मैनेजर प्रेफर करते हैं इसको को खिलाना, gareth Bale को स्टार्टिंग पोजीशन नहीं मिलती है, फिर खुद बेल इंजरीज की वजह से अंदर बाहर होते रहते हैं। लेकिन जब भी उनको मौका मिलता है और उनको चांस दिया जाता है वो हमेशा इंप्रेस करते हैं। और इश्यूज़ होते भी हैं कई सारे, एक लव हेट रिलेशनशिप रहता है उनका रियाल मैड्रिड फैंस के साथ, बू भी किया जाता है उनको कभी कभी फील्ड पे। और उन्होंने एक इंटरव्यू में भी बोला था कि काफ़ी मुश्किल होता है जब आपके ऊपर इतने सारे फैंस आपको देख रहे हो और आपको बू किया जा रहा हो और आपको समझ नहीं आ रहा है कि क्या चल रहा है, तो वो उनके लिए उन्होंने कहा था एक नया एक्सपीरियंस। फिर उनके रियाल मैड्रिड स्पेल के अंत में जब उनका रियाल मैड्रिड के साथ टाइम ख़त्म हो रहा था तो थोड़ा मैनेजर्स के साथ उनकी रिलेशनशिप फ्रैक्चर हो गई। फिर उसके बाद वो क्लब छोड़ना चाह रहे थे 2020 में जब चाइना जाने की बात आ गई थी, लेकिन फिर वो रियाल मैड्रिड ने मूव कॉल ऑफ कर दिया था। फिर उनको स्पर्स भेजा गया लोन के लिए। फिर लास्ट सीज़न वो फिर आए, चैंपियंस लीग जीते, उतना उनका कंट्रीब्यूशन नहीं था, लेकिन अगेन जब भी उनको मौका मिलता था बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन वो परफॉर्म करते थे। जैसा मैंने कहा हमेशा एक न्यूसेंस थे, एक गोल थ्रेट थे और डिफेंसेस के लिए हमेशा मुश्किलात पैदा करते थे। wales की हम बात करें और इस वर्ल्ड कप में भी देखें तो 1958 वर्ल्ड कप के बाद यानी चौंसठ साल के बाद wales क्वालिफाई करी वर्ल्ड कप के लिए और gareth Bale का अगेन उसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल था। 2016 यूरो की हम बात करें तो सेमीफाइनल्स तक wales पहुंची थी, वहाँ पे पुर्तगाल से उनको हार का सामना करना पड़ा था और वहाँ पे भी gareth Bale का बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन कॉन्ट्रीब्यूशन था। तो जहाँ भी gareth Bale खेले हैं एज अ लीडर उन्होंने अपनी टीम को कैरी किया है। रियाल मैड्रिड में उनकी एक बहुत बड़ी लेगेसी है। हाँ, शायद कुछ फैंस जब रियाल मैड्रिड की ऑल टाइम इलेवन बनाएंगे तो शायद gareth Bale उस टीम का हिस्सा ना हो। कुछ फैंस शायद gareth Bale को उस अंदाज से ना संजोएं जैसे बाकी प्लेयर्स को उन्होंने संजोया है, जैसे बाकी प्लेयर्स को उन्होंने जिया है। और शायद gareth Bale कहीं ना कहीं जो उनके अराउंड और ज़्यादा ब्रिलियंस थी, चाहे वो लूका मॉड्रिच थे, जाबी अलोंसो थे एक सीज़न उनके साथ, फिर उसके बाद क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो सबसे बड़ा नाम रहे जब वो खेले अपने प्राइम में रियाल मैड्रिड के लिए, तो शायद कहीं ना कहीं करीम बेंजेमा वगैरह इनसे ओवर शेडो ज़रूर हो गए वो। लेकिन मेरे हिसाब से gareth Bale मॉडर्न लेजेंड है गेम के, मुझे बहुत पसंद थे एज अ प्लेयर। और मैं पर्सनली जब भी स्पर्स को खेलता देखता था चेल्सी के अगेंस्ट तो मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता था gareth Bale को देखते हुए।
और जब आपको किसी प्लेयर को देख के डर लगे कि ये प्लेयर आपकी टीम के लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है, ये प्लेयर है जो गेम को कभी भी बदल सकता है, विद इन सेकेंड्स, कुछ मोमेंट्स में, कुछ क्षणों में जो है गेम का रुख पलट जाएगा, तो वो प्लेयर मेरे हिसाब से बहुत महान होता है। और gareth bale एक बहुत महान प्लेयर हैं, उन्होंने बहुत किया क्लब फुटबॉल लेवल पे भी, चैंपियंस लीग जीती, पांच दफ़ा उन्होंने चैंपियंस लीग टाइटल उठाया है रियल मैड्रिड के साथ, जो कि अपने आप में एक बहुत ज़्यादा बेहतरीन अचीवमेंट है। फिर उसके बाद जैसा मैंने कहा, young player of the year और PFA player of the year दोनों एक ही सीजन में जीता उन्होंने अपने 12-13 सीजन की परफॉर्मेंसेस की वजह से। फिर wales के लिए उन्होंने जो किया as a leader, as a captain, as a football player, चौंसठ साल के बाद उनको वर्ल्ड कप तक पहुंचाया। तो मेरे हिसाब से अगर इतना कोई प्लेयर कर देता है तो डेफिनेटली डेफिनेटली उसको आपको लेजेंड मानना चाहिए, उसको one of the greatest players आपको मानना चाहिए जो आपने जिनको खेलते हुए देखा है। तो ये एक छोटा सा रिफ्लेक्शन था gareth bale के करियर पे जो उन्होंने किया, और मेरे लिए gareth bale कैसे प्लेयर थे, मुझे कैसा लगता था gareth bale का गेम और मेरे लिए क्या होल्ड करते हैं gareth bale. तो एक ये छोटा सा मेरा जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है उनके करियर पे, वो मैंने आपके सामने प्रेजेंट करने की आज कोशिश की है। आप बताएं आपकी फेवरेट gareth bale मेमोरी क्या है, आपको क्या लगता है gareth bale का करियर कैसा रहा, क्या आपको लगता है उनको उस तरीके से नहीं माना जाता है जैसे बाकी प्लेयर्स को माना जाता है, और थोड़ी क्या उनकी जो लव हेट रिलेशनशिप रही towards the end Real Madrid fans के साथ, उसको आप किस तरीके से देखते हैं? तो ये सब कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, ध्यान रखें जब तक अपना, टेक केयर एंड पीस।